रुकरते हैं परदेश के और राजेपाल आचारे देव प्रत और मुखे मंत्री जरम ने बस हाथ्चे पर शौख बयक्त किया है राजेपाल ने अपनी शोक संदेश में इश्वर से दिवंगत आत्माओं की शांती की प्रातना की है मुखे मंत्री जराम ठाकुर ने कहा कि इस हाथ्चे से बे बहुत आहत हुए हैं जिसमें कई बेश्क कीमती जाने गई हैं उन्होंने शोक संतप्त परिवारों के प्रती अपनी गहरी संबेदनाई प्यक्त की है के बंजाग में आज एक दर्तार बस दुकटना हुई जिसमें 33 जाने चली गई मैं सोक संतप्त परिवार जो हैं भगवान उनको इस सब्मे से उबरने की सक्ति परतान करें और जो 37 लोग घाइल हैं भगवान से मैं प्रात्मा करता हूँ कि वो चल्दी ही स्वस्त हूँ हाँ एक दुखद बस की दुगवाटना हुई है ये प्राइविट बस थी ये बंजार से गाड़ा कुषन से होकर के खाली जा रही थी और जो सूचना भी मिली प्रशाशन की और से उसमें जानकारी मिली कि लगवाग पचास के उपर इसमें स्वारियं थी और बीस लोगों की जान की जान चले गई ही भी सूचना मिली है ये बहुत दुख का विशह है और 25 के लोग लगबग जो है वो गाइल है, सभी गाइलों को कुलू के लिए रहेफर κα़़ दिये गया है, कुलू होश्पिटल के लिए भीज़ दिये गया है, तो अभी अबी अध्यक फिगर जो भी तक आने बाखी क्यूंकि रहात कारे वहाँ पर अभी तक चल रहा है, वहां से कुलू से और कुलू के साथ हो क्याना मन्डीका साथ का ईलाकर लगता है और यह गटना जो घटित हुई है मैं सारे उन परिवार के प्रतिसमेदने वक्त करता हूँ और इश्वर उनके परिवार को सारी समंधियों को इस दुख की गड़ी में इस दुख को सैन की शक्ति जिनके परिवार के सिदसे नहीं रहे और जो गाहिल है उनके लिए हम प्रात् आप शक्ता रहेगी आगए भी बेचेंगे इस पर हमने जांस के मैजिस्टिल इंक्वारी के हमने जांस के अधिश दे दिये और जांस के अधिश के बाद जब रिपोर्ट आए कि उसके बाद ही हम कह सकते कि कारण किया रहा हूँ